गाइस, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना chapter that is Indian polity का regulating act of 1773 and Pitt's India act of 1784। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं regulating act and Pitt's India act of 1784। अब देखो regulating act आया ना 1773, ये बेसिकली आप नाम से क्लियर हो रहा होगा आपको, किसी भी चीज़ को रेगुलेट करने के लिए आया। पहले क्या था, ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में थी, भारत से खूब पैसा कमाती थी, खूब प्रॉफिट कमाती थी, कोई पता नहीं किस तरीके से क्या काम हो रहे थे और वो लोग खूब पैसा कमाते थे और इंग्लैंड जाते थे और मज़े में रहते थे। तो वहाँ के लोगों को ये लगता था कि पता नहीं ऐसा क्या है कि यहाँ पे लोग आते हैं पैसा कमाते हैं और वापस चले जाते हैं और बहुत रईसों की ज़िंदगी जीते हैं। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक्ट पास किया that is regulating act of 1773 in June. ये बेसिकली क्या था, it was the first parliamentary authorisation, मतलब ब्रिटिश पार्लियामेंट की तरफ से पहली बार, पहली बार ऐसा एक्ट आया that defines the power of the East India Company, जिसने क्या बताई कि ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर क्या होगी, कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी काम करेगी। तो पहली बार पार्लियामेंट्री ऑथराइजेशन हुआ था जो ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर्स को लिमिट करने की कोशिश कर रहा था। आ रही बात समझ में? और इसी वजह से यहाँ सबसे पहले वॉरेन हेस्टिंग को बनाया गया governor general of the Bengal. Most important question, हमेशा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि भैया फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे, अच्छा फर्स्ट गवर्नर जनरल कहाँ के बने थे, फर्स्ट गवर्नर जनरल का अपॉइंटमेंट किस ईयर में हुआ था, इस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे तो आपको इन तीनों क्वेश्चनों का आंसर यहीं मिल जाएगा। Warren Hastings first governor general कहाँ के थे, बंगाल के थे, और कब बने थे, 1773 के regulating act से, ठीक है। और जो हमारे मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी के गवर्नर थे वो बंगाल के सबॉर्डिनेट थे। ये पहले क्या था, इनकी पावर्स अलग-अलग थी, लेकिन अब क्या हुआ कि इनकी पावर्स पे लिमिट लगा दी गई। तो governor in council at Madras and Bombay were subordinate to Bengal, याद रखना है। और एक चीज़ और, वॉरेन हेस्टिंग की जो काउंसिल थी उसमें 4 मेंबर थे, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। वॉरेन हेस्टिंग की काउंसिल में कितने मेंबर थे, 4 मेंबर थे। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट भी इस्टेब्लिश किया गया कलकत्ता में। इसके जो हेड थे वो थे सर इम्पे, इम्पे बोलते हैं as the first chief justice. तो इसमें जो सुप्रीम कोर्ट किस regulating act से आया था, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट 1773, ठीक है, जिसमें 1 चीफ जस्टिस थे एंड तीन थ्री अदर जजेस थे। ये हमें याद रखना है, 1 chief justice and 3 other जजेस, मोस्ट इंपॉर्टेंट, याद रहेगा ये। तो regulating act से सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि वॉरेन हेस्टिंग सबसे पहले गवर्नर जनरल थे और जिन्हें 4 मेंबर की एग्जीक्यूटिव काउंसिल असिस्ट करती थी। मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी इनके कंट्रोल में थी और सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश किया गया था under regulating act of 1773। याद रहेंगी चीज़ें।
ठीक है। और ये भी बोला गया कि जो भी सर्वेंट्स है कंपनी के, जो भी लोग काम करते हैं, वो कोई प्राइवेट ट्रेड नहीं करेंगे और कोई भी गिफ्ट वगैरह किसी से नहीं लेंगे। ठीक। Prohibited servants of company from engaging in any private trade or accepting gift or bribe. Control of British government over company by the court of directors. आप देख रहे हैं, आप कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बना दिए गए हैं। Court of directors. Court of directors was the governing body of the company to report on its civil, military and revenue affairs in India. तो ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ना बेसिकली कैसी बॉडी है जो कि सिविल, मिलिट्री और रेवेन्यू अफेयर्स देखेगी इंडिया के अंदर। तो अभी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बन चुके हैं। Control of British government over company by the court of director. अभी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बने हुए हैं और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर सारी चीज़ें देख रहे हैं। इस regulating act में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ही भगवान है, समझ लो, ठीक है। ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ही सारी चीज़ें देख रहे हैं। इन्हें हम भी आगे मैं शॉर्ट फॉर्म में सीओडी बोलूँगा, ध्यान रखिएगा, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है। तो court of director governing body है कंपनी की to report on its civil, military and revenue affairs in India. से ध्यान रहेगा, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स भूलना नहीं है बिल्कुल भी। अब आ गया भैया PITTS India Act 1784। PITTS India Act came to remove the drawbacks of the regulating act. जितने भी regulating act में ड्रॉबैक्स थे, कोई कमियां रह गई थी, उसको दूर करने के लिए आया, to make the administration of the company's Indian territory efficient and responsible. जो भी कंपनी की टेरिटरी इंडिया में है उसके एडमिनिस्ट्रेशन को एफिशिएंट और रेस्पॉन्सिबल बनाने के लिए आया PITTS India Act. ये एक्ट जो था विलियम पिट के नाम पे था, जो यंगर पीएम थे जब ये एक्ट पास हुआ था। अब भैया इसमें एक चीज़ बहुत अजीब सी हुई, आप ये देख रहे हो ना, ये, ये बहुत अजीब था इसमें। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, जैसा कि हमने पीछे देखा था ना, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बने थे। अब कोर्ट ऑफ डायरेक्टर सिर्फ क्या काम कर रहे हैं, कॉमर्शियल अफेयर्स देखेंगे बस भैया, और कुछ नहीं देखेंगे। आपने पीछे देखा था ना, यहाँ देखो आप, तो court of director civil, military, revenue सारे अधिकार थे, सब छिन गए। अब क्या बचा, सिर्फ कॉमर्शियल अफेयर देखो बेटा बस। अब क्या लगा दिया गया, बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दिया गया। बोर्ड ऑफ कंट्रोल सीधे ब्रिटिश क्राउन देखता था, ब्रिटेन क्राउन के अंडर में था, और to manage the political affairs of the company and supervise the civil, military and revenue affairs in India was 6 person body. ये ध्यान रखना है, मैं ये हटा देता हूँ कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल कहाँ सेटअप किया गया था, ब्रिटेन ने सेटअप किया था। जस्ट आप देखो, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर काम अलग कर दिया और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का काम अलग कर दिया। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर अभी तक जो सिविल, मिलिट्री, रेवेन्यू अफेयर्स देख रहे थे, अब नहीं देखेंगे। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर अब सिर्फ क्या देखेंगे, कॉमर्शियल अफेयर्स, दैट्स इट।
बोर्ड ऑफ कंट्रोल ही सब कुछ है, ये समझ लो। बोर्ड ऑफ कंट्रोल ही है जो ब्रिटेन ने सेटअप किया है कि भैया देखो ये ईस्ट इंडिया कंपनी क्या कर रही है। और ये छः पर्सन बॉडी थी, it was the six person body. याद रखेंगे बोर्ड ऑफ कंट्रोल में छः लोग थे। तो आप देख रहे हो PITTS India Act में किस तरीके से डायरकी या फिर हम कह सकते हैं सिस्टम ऑफ डबल गवर्नमेंट को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। आप देखो एक तरफ क्या आ गए, एक तरफ आ गए कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, एक तरफ क्या आ गया बोर्ड ऑफ कंट्रोल आ गया। तो यहाँ पे आप देखो दो तरह से चीजें आई हैं PITTS India Act में, court of director and board of control. समझ में आया? अब देखो यहाँ पे क्या सिस्टम आया, system of dual government. Dual government अभी हमने देखा ना, court of director and board of control, दो तरीके सरकार बनी। Company's territories first time called the British possession in India and Calcutta became its capital. देखो पहली बार जब इसका PITTS India Act आया था ना, तो इसका जो लीगल डिक्लेरेशन था उसमें लिखा हुआ था एक term British possession in India. तो ये टर्म पहली बार यूज किया गया था PITTS India Act में। जब इसका डिक्लेरेशन पूरा आया था उसमें लिखा हुआ था ब्रिटिश पोजेशन इन इंडिया और कैलकाटा कैपिटल बनी। This act gave British government direct control over Indian administration, इससे डायरेक्ट कंट्रोल आ गया। और governor of Madras and Bombay presidency has he less power as compare to Calcutta. ये शुरू से जैसा चलता चला आ रहा था वैसे ही चलता चला आ रहा है कि मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी को इतनी पावर नहीं है जितनी किसे है, जितनी आपकी कैलकाटा प्रेसिडेंसी को है। This act was called as the act of settlement. इसको हम क्या बोलते हैं, एक्ट ऑफ सेटलमेंट। <coughs> सेटलमेंट करा दिया गया। अब पता है इसमें क्या हुआ था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी लॉ बनाएगी वो पहले एक बार बीओसी मतलब बोर्ड ऑफ कंट्रोल और सीओडी मतलब कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। तो इसमें देखो अगर सीक्रेट कमेटी कोई भी, ईस्ट इंडिया कंपनी कोई भी लॉ बनाती है तो सीक्रेट कमेटी क्या करेगी, उसको बाईपास कर देगी, भैया बेकार है हटा दो। तो सीक्रेट कमेटी बना दी गई जिसमें सारे बीओसी के मेंबर उसके मेंबर थे और तीन सीओडी से मेंबर थे। तो भैया बीओसी वाले पावर में है, तो बीओसी क्या हो गया, बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल देखता था इस सीक्रेट कमेटी का हेड के समझ लो एक तरीके से बोर्ड ऑफ कंट्रोल को समझ लो। ईस्ट इंडिया कंपनी कोई भी लॉ बनाएगी उसको हटाने की पावर किसके पास थी, सीक्रेट कमेटी के पास थी। और भैया गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी ना, अगर आपको याद हो वैरन हेस्टिंग के टाइम पे चार थी, अब तीन रह गई। तीन क्यों हो गई, अब देखो क्या पहले क्या थी, चार प्लस एक कितने हो गए, पाँच पहले। अब कितने हो गए, तीन प्लस एक कितना हो गया, चार। तो इसमें क्या था ना, गवर्नर के पास वीटो पावर थी, यहाँ पर तो इक्वल हो जाएगा। अब देखो यहाँ समझो बात को, पहले क्या था, पाँच लोग थे तो तीन एक तरफ दो एक तरफ, ठीक है, गवर्नर की नहीं चलती थी।
अब क्या हुआ थ्री प्लस वन में फोर, अब फोर में क्या हो जाएगा, मान लो दो एक तरफ दो एक तरफ, अगर ऐसी सिचुएशन आई तो गवर्नर जनरल को पूरा अधिकार हो जाएगा कि वो वीटो पावर का यूज कर ले। आ रही बात समझ में? तो that is PITTS India Act of 1784, most important for all the competitive exams. आपका regulating act भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Do like, share and subscribe the channel. Okay, thank you very much.